Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके जो वीडियो लेके आ देखिए Rossari Biotech का IPO Allotment Status कहाँ चेक करें, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। बहुत सारे रिटेल निवेशकों को, जो बड़े निवेशक होते हैं उनको सारी चीज़ों की इन्फॉर्मेशन होती है, लेकिन छोटे निवेशक उनको इन्फॉर्मेशन मिल नहीं पाती है। कहाँ चेक करें, क्या करें, बहुत सारे लोग परेशान होते हैं, मुझे मिला या नहीं मिला, ये क्वेश्चन सबके दिमाग में होता है। तो अलॉटमेंट स्टेटस आपको कहाँ पे चेक करना है डिटेल में देखेंगे इसके बारे में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और technical analysis के लिए आप membership ज्वाइन कर सकते हो ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। तो Rossari Biotech का आईपीओ जो कि 13 जुलाई 2020 को खुला था, स्पेशलिटी केमिकल का जबरदस्त आईपीओ था, जबरदस्त रेस्पॉन्स भी इसको मिला है। 15 जुलाई को बिडिंग क्लोज हुई थी, यानी कि तीन दिन 13, 14, 15। और अब जो है आज की डेट 19 जुलाई है। अलॉटमेंट का फाइनलाइजेशन जुलाई 20 मंडे को आपको देखने को मिलेगा और जुलाई 21 से रिफंड्स इनिशिएट होने लग जाएंगे। इन डेट्स को ध्यान रखें। और लिस्टिंग की अगर बात करें तो जुलाई 23 की ये एक्सपेक्टेड लिस्टिंग डेट यहाँ पे दिखाई गई है और आपके अकाउंट्स में जुलाई 22 को शेयर्स आ जाएंगे। 20 को मंडे है, मंडे के बाद ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, तो इसी वीक में इसमें सारा कुछ हलचल है। अब बात आती है मुझे शेयर मिला या नहीं मिला। हर किसी ने एटलीस्ट वन लॉट तो अप्लाई किया ही हुआ है। बहुत सारे लोग इन्हें अप्लाई करने वाले, जरा मैं आपको डिटेल में दिखाता हूं। अप्लाई करने वाले 79 टाइम्स अप्लाई हुआ है ये आईपीओ। अगर बात करें जिसमें, अ, QIB qualified institutional buyers का 85 टाइम्स है, NII 239 टाइम्स है, रिटेल निवेशक 7 गुना सप्लाई हुआ, अ, सब्सक्राइब हुआ है, 7 गुना। मतलब अगर आपके चांसेस कितने हैं इसमें, अगर आपने 7 में से एक चांसेस आपका है, प्रोबेबिलिटी है। अब देखते हैं आपकी किस्मत काम करती है या नहीं करती, लेकिन जब भी हो आईपीओ में अप्लाई करना हो तो अपने चांसेस को बढ़ाना आपके हाथ में होता है। लेकिन बात की बात है, आपको मिले या ना मिले, लेकिन आप चांसेस को बढ़ा सकते हो। हर पैन से लिंक्ड एक demat account, क्योंकि पैन नंबर यूनिक होता है तो एक ही उससे अप्लाई करें। इसलिए मैं आपको बार बार कहता हूँ, जब भी आईपीओ ओवर सब्सक्राइब इस तरीके से होता है तो भाई ज्यादा लॉट अप्लाई करने की जरूरत नहीं है, एक या ना के बाद एक या छोड़ो, एक मिनिमम एक मैं कहूंगा, और मैक्सिमम भी एक ही करें रिटेल निवेशक तो ज्यादा बेटर रहेगा। अब बीएसई के अगर मैं डेटा देखूं तो ऑलमोस्ट 2 करोड़ रिटेल निवेशकों ने इसमें जो है अप्लाई किया है, 2 करोड़ शेयर्स के लिए। जरा सोचिए कितने रिटेल निवेशक है, नंबर ऑफ शेयर्स जो है वो 40 लाख है, लेकिन 2 करोड़ शेयर्स की एप्लीकेशन आई है बीएसई पे। यही चीज अगर मैं एनएसई पे देखूं, मैं रिटेल निवेशकों के ऊपर यहाँ पे मेजर फोकस कर रहा हूं, 40 लाख यहाँ पे एनएसई पे है और 1 करोड़ जो है बिडिंग जो है एनएसई पे आई है। तो देखिए ऑलमोस्ट 40 लाख शेयर्स, 80 लाख शेयर्स के लिए कितनी बिडिंग आई है, 2 करोड़ और 1 करोड़, 3 करोड़ के आसपास। बहुत ही जबरदस्त बिडिंग आई है ये। लेकिन अब इंपॉर्टेंट बात देखिए, अब इंपॉर्टेंट बात इसमें जो मुझे देखने को मिली है, ये डेट तो आपने देखी है बहुत सारे लोग कि भाई इसका अलॉटमेंट स्टेटस कहाँ चेक करना है।
क्योंकि यहाँ पे आपका जो भी पैसा होता है वह ब्लॉक होता है। ब्लॉक होने के बाद फिर वो आपको जब आपको अलॉटमेंट नहीं हुआ तो पैसा वापस आ जाता है। जब भी आईपीओ आता है मैं आपको हमेशा एक वीडियो उसके बारे में बाद में लास्ट में बताता जरूर हूं कि किस तरीके से आपको चेक करना है। हमेशा आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, जो आईपीओ का रजिस्ट्रार हो सबसे पहले उसकी इंफॉर्मेशन आपको होनी चाहिए कि रजिस्ट्रार कौन है। इस आईपीओ का रजिस्ट्रार भी link in time India private limited है, लिंक इन टाइम। इसको ध्यान रखोगे तो इसकी एक अपनी वेबसाइट होती है और इसकी अपनी एक ईमेल आईडी शेयर्ड होती है और वहीं पे आपको देखना होता है। अभी के टाइम पे जो मैं वेबसाइट देख पा रहा हूं इसकी है link in time dot co dot in. इसको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं जरूर दे दूंगा, link in time dot co dot in. और यहाँ पे आपको मिलेगा पब्लिक इशू। पब्लिक इशू के अंदर आपको देखना है, अभी राइट्स इशू नहीं, ऑफर इशू नहीं, पब्लिक इशू, क्योंकि आईपीओ है। इस पब्लिक इशू के अंदर जाके आपको और डिटेल में चीजें देखने को मिलेंगी। अभी दिखाता हूँ कैसे वाली मिलेंगी, आप इसको समझिए, इसको ध्यान से देखिए। और यहाँ पे पब्लिक इशू के अंदर मैं जाऊँ तो आपको इस तरीके से चीज़ें देखने को मिलेंगी। आपको कंपनी यहाँ पे सेलेक्ट करनी पड़ेगी। एक चीज़ ध्यान रखें कि एसबीआई कार्ड्स का जब आईपीओ आया था तो भी यही रजिस्ट्रार था लिंक इन टाइम। तो लिंक इन टाइम का ये रजिस्ट्रार एसबीआई कार्ड्स में भी था, चंद्र भगत फार्मा में भी था, ट्रेनवे टेक्नोलॉजीज लिमिटेड, ये तीन आईपीओ पे ये लिंक इन टाइम रजिस्ट्रार था। अब आपको इसमें क्या होता है, पैन कार्ड, जैसा मैंने आपको कहा था कि पैन कार्ड आपका यूनिक आईडी होता है। अगर आप एक पैन कार्ड से आपके चार पांच DEMAT ACCOUNT ओपन हुए हुए हैं तो वहाँ पे आपकी सिचुएशन ऐसी होती है कि एक यूनिक नंबर पैन कार्ड है तो, तो इनको एक ही कंसिडर किया जाता है, क्योंकि आप जब एंटर पैन करोगे, कैप्चा एंटर करोगे तो आपको सिचुएशन देखने को मिलेगी। अब बहुत सारे लोग देखिए, अब मैंने आईपीओ स्टेटस कहाँ चेक करें इसका वीडियो बना रहा हूँ, लेकिन लोग कहेंगे अभी तो आईपीओ आया नहीं। डेफिनेटली अभी तो अलॉटमेंट हुई नहीं है, बीस तारीख के बाद अलॉटमेंट होगी तब आपको देखने को मिलेगा इक्कीस को, या जब भी इसमें आपको स्टेटस चेक करने को मिल जाएगा, यहाँ पे कंपनी लिस्टेड आ जाएगी। अभी तो कंपनी नहीं है इसके अंदर, तो इस चीज़ को जरूर ध्यान दें, बीस इक्कीस को आपको देखना है और इस वेबसाइट को अपना सेव करके रख लेना। अब रियली मैं आपको देखूंगा अभी कुछ टाइम बाद कमेंट्स में आप देखोगे तो बहुत सारे लोग कहेंगे अभी मुझे तो मिला ही नहीं, अभी आया ही नहीं है। इस चीज़ को ध्यान रखें, मैं फिर से क्लैरिफाई कर रहा हूँ, अभी आया ही नहीं है। मैं अर्ली आपको जल्दी ये बता रहा हूँ कि आपको कहाँ चेक करना है, कहीं परेशान होने की जरूरत नहीं। लिंक इन टाइम के वेबसाइट पे जाना है और लिंक इन टाइम के पब्लिक इशू में आपको कंपनी सेलेक्ट करके डिटेल भर के कैप्चा एंटर करना है और सबमिट कर देना। और कई बार ऐसा होता है कि जब आईपीओ आता है, जैसे आपने देखा होगा कोई रिजल्ट आता है सीबीएसई का, वेबसाइट बिल्कुल खत्म सी हो जाती है, फिर आपको वहां पे अलग अलग यहाँ पे सर्वर्स अलग अलग देखने को मिल सकते हैं। तो इस तरीके से वो लोड बैलेंसिंग उसको कहते हैं, वो लोड आपका लोड को, क्योंकि बहुत सारे हिट्स एक बार टाइम पे पड़ती हैं तो होता क्या है, ये आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर की बात है। होता क्या है कि जब आप देखते हो यहाँ पे कि बहुत सारी हिट्स एक टाइम पे पड़ती है, जैसे ही आईपीओ अलॉटमेंट होता है तो चीज़ें आपकी वेबसाइट यहाँ पे हैंग हो जाती है। जब वो हैंग हो जाती है तो उस लोड को बैलेंस करना पड़ता है, उस पीक लोड को बैलेंस करना पड़ता है, इसीलिए अलग अलग सर्वर्स भी यहाँ पे कंपनीज प्रोवाइड करती हैं। तो ये आप इंपॉर्टेंट, अब मैं इसको, मैंने आपको सारी डिटेल यहाँ पे बारीकी से बताई। इससे पहले अगर आप एसबीआई कार्ड्स के आईपीओ को भी देखोगे तो आपको डिटेल भरने को मिल जाएगी कि वहाँ अब अब जरूरत क्या है आपको कि किस तरीके से आप सर्च करोगे। सिंपल सी बात है, अपना पैन कार्ड जिस Demat account के थ्रू आपने किया, एक तो वो ऑप्शन हो गया। दूसरा आपका एप्लीकेशन नंबर होता है, उसके थ्रू आप कर सकते हो। तीसरा आपका डीपी, जब भी आप अकाउंट भरते हो तो आपका एक डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट या क्लाइंट आईडी जो भी होती है वो डिटेल होती है, वो आप इसमें भर सकते हो। तो ये तीन फील्ड आपको रिक्वायर्ड है, तो इनको अभी से ढूंढ के रख लीजिए, जिस दिन सर्च करना होगा उस दिन सीधे एंटर करना। पैन कार्ड सबसे हैंडी होता है और पैन कार्ड यूनिक नंबर भी होता है, तो ये बात है। तो ये आईपीओ की डिटेल फिर से रिपीट करूंगा, क्या है आपका Rossari Biotech का link in time India private limited इसका रजिस्ट्रार है। अब दूसरी इंपॉर्टेंट बात, ये आईपीओ बहुत ही अच्छे तरीके से सब्सक्राइब हुआ है, नो डाउट। ऐसे टाइम पे ऐसे माहौल में भी ऑलमोस्ट 80 टाइम्स का सब्सक्रिप्शन बहुत बढ़िया होता है और स्पेशलिटी केमिकल का आईपीओ है, बहुत बढ़िया है। अब मार्केट की कंडीशन, अब अगले वीक में अगर मार्केट की कंडीशन पॉजिटिव रहती है तो लिस्टिंग गेन के अच्छे खासे चांसेस यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। लेकिन अगर मैं ग्रे ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करूं तो देख लीजिए आप, स्टार्टिंग में 100 120 के आसपास माना जा रहा था, फिर 120 से 130 हो गया और अभी के टाइम पे ऐसा लग रहा है कि जो प्रीमियम होगा यहाँ पे 140 से 155 के आसपास ये जा चुका है, जिसे कहते हैं डब्बा बाजार। तो आप देखिए हर किसी आईपीओ का जो रेट लगता है और आपने ये डिटेल देखी, सारी डिटेल इसीलिए मैं आपको बारीकी से और मैं फिर से एक बार रिपीट करने की कोशिश करूंगा कि कभी भी आप आईपीओ के लिए अप्लाई करते हैं तो उसकी तैयारी पहले से करके रखें। अच्छे आईपीओ मार्केट में आते रहते हैं, आपको मौका मिलता रहता है और आईपीओ हमेशा एप्लीकेशन के चांसेस इस से बढ़ते हैं, इसको ध्यान रखें। सबसे इंपॉर्टेंट बात, सबसे पहली बात है, कभी भी आईपीओ को ऐसा नहीं कि आपके एक पैन कार्ड से एसोसिएटेड अलग अलग DEMAT account है उनसे भरना है। आपको एक पैन कार्ड से associated one to one mapping एक DEMAT account इससे भरिए और अपने फैमिली मेंबर्स के अलग अलग तीन चार DEMAT account वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, उन पर क्लिक करके आप ओपन करके रख लीजिए, काम आते हैं। जब भी आईपीओ आता है तो उसी टाइम पे ना ओपन करके बल्कि काम ये आता है। तो ऐसी चार पांच, और जब आईपीओ ज़्यादा सब्सक्राइब होता है तो एक DEMAT account से बस एक ही लॉट अप्लाई कीजिए, ज़्यादा अप्लाई करने का फायदा नहीं है। ये दो चीज़ें। और तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़, एक आपने देखा होगा कि जो कट ऑफ प्राइस होता है ना, जब आईपीओ ज़्यादा सब्सक्राइब होता है तो भैया वो लास्ट प्राइस पे कीजिए, बिडिंग मत कीजिए। कई लोग क्या करते हैं कि पता है कि भाई ये ऑलरेडी 10 गुना 12 गुना सब्सक्राइब हो चुका है, फिर भी वहां पे क्या करेंगे, उस चेकबॉक्स की बजाय वहां पे बिडिंग कर देंगे उससे कम प्राइस की, क्योंकि अपने आप आप देख पा रहे हो कि इतना सब्सक्राइब हो गया, मिलेगा तो मैक्सिमम प्राइस पे मिलेगा, और फिर भी आप कम की बिडिंग कर रहे हो, तो ये चीज़ मत कीजिए। दूसरी चीज़, ये जो आप पैन कार्ड की इन्फॉर्मेशन है, जो भी आपके डीपी रिलेटेड डिटेल्स हैं, वो आपको सही से भरनी है जब अप्लाई करते हो। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, एक पिछले आईपीओ, चाहे वो आईआरसीटीसी का आईपीओ, चाहे वो उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक का आईपीओ, चाहे सीएसबी बैंक का आईपीओ, बहुत सारे लोगों को एक प्रॉब्लम, कॉमन प्रॉब्लम फेस हुई थी जिन्होंने यूपीआई से अप्लाई किया था। ये मैं आपको फिर से रिपीट करना चाहूंगा, आपको भी फेस हो सकती है ऐसी प्रॉब्लम, क्योंकि वो जो अमाउंट ब्लॉक, अगर आपको आईपीओ अलॉट नहीं हुआ तो जो अमाउंट आपका ब्लॉक हुआ ना, उसके रिलीज में, उस अमाउंट के ब्लॉकिंग के रिलीज में प्रॉब्लम आई थी लोगों को, वो बहुत डिले के साथ उनका अमाउंट रिलीज हुआ था। तो अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा हो तो देखना, या तो आप थोड़ा इंतजार करना, आपका रिलीज हो जाएगा, नहीं रिलीज होता है तो फिर आप इस तरीके से जो आपके रजिस्ट्रार है या फिर बैंक है जो जिसके थ्रू आपने अप्लाई किया है यूपीआई के थ्रू, वो आप उसको कंसल्ट करना। क्योंकि मैंने क्लियरली यहाँ पे, क्योंकि हम तो आपको बताते रहते हैं तो बहुत सारे मेंबर्स आपको अकेले वो प्रॉब्लम नहीं आ सकती, लेकिन बहुत सारे मेंबर्स यहाँ पे कमेंट करके हमको बताते हैं, तो वही प्रॉब्लम आपको अब यहाँ पे क्लियरली बता रहा हूँ कि पिछले आईपीओ में ये प्रॉब्लम मेजरली फेस हुई थी। चलिए वाइंड अप करता हूँ यहाँ पे वीडियो को। उम्मीद करता हूँ आईपीओ आपको अलॉट हो और ये डेट है जो मैंने आपको बताई है अलॉटमेंट की डेट की 20 जुलाई से अलॉटमेंट स्टार्ट हो जाएगा और उसके बाद 21 जुलाई को आपको रिफंड मिलने लग जाएंगे। यहाँ पे भी जब आपको वेबसाइट का आ, मैं लिंक इन टाइम पे आपको डिटेल देखने को मिले, उसके बाद आप सर्च कर सकते हो, ठीक है। एंड वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए and thank you, thank you for watching the video.